मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी को नमस्कार। आप सबके लिए एसएससी ने सीपीओ 2023 का नोटिफिकेशन रिलीज किया है। मेरे प्यारे बच्चों, सीपीओ आप जानते हैं किस किस चीज की वैकेंसी निकालता है? सीपीओ के थ्रू आपकी Delhi police Delhi police sub inspector की वैकेंसी आई हुई है। और जितनी भी पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, जैसे सीआईएसएफ है, बीएसएफ है, सीआरपीएफ है, एसएसबी, ये जितनी भी पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, इनमें भी मेरे प्यारे बच्चों सब इंस्पेक्टर की वैकेंसी आई है। आप में से बहुत सारे बच्चे इंतजार करते हैं दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर लगने का, एसआई लगने का, और एसएससी ने आपको यह मौका दिया है। मेरे प्यारे बच्चों, सीपीओ 2023 का नोटिफिकेशन आ चुका है और जो फॉर्म भरने की तारीख है वो 22 जुलाई 2023 से स्टार्ट कर दिया है और फॉर्म भरे जाएंगे 15 अगस्त 2023 तक। एग्जाम टेंटेटिवली आपका अक्टूबर 2023 में होने वाला है। यानी अगर मैं आज से बात करूं तो मेरे बच्चे आपका जुलाई खत्म ही समझो, अगस्त सितंबर सिर्फ दो महीने बचे हैं और फिर अक्टूबर, यानी मोटे तौर पे खूब बड़े से बड़ा समय का गैप भी लेके चले तो मात्र तीन महीने का समय बचा। और इस तीन महीने के समय में हमें बेहतरीन तैयारी करनी है। तो क्या किया जाए कि हम इस तीन महीने की तैयारी में अपना सीपीओ का सिलेक्शन ले पाएं, जो दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर बनने का सपना आप मन में रखे हुए हैं उस सपने को साकार कर पाएं। मेरे प्यारे बच्चों, ये इसकी सैलरी का ग्रेड पे वगैरह है। सब इंस्पेक्टर दिल्ली पुलिस का अलग है, सीएपीएफ का अलग है। मेरे भाइयों, टेंटेटिव वैकेंसीज कितनी है इसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं। देखिए मेरे दोस्त, दिल्ली पुलिस में सब इंस्पेक्टर मेल की कितनी वैकेंसी है, तो अगर हम ओपनली बात करें तो उनतालीस ही केवल अनरिजर्व कैटेगरी के लिए वैकेंसी, केवल उनतालीस ही सब इंस्पेक्टर अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, 21 ओबीसी के, एससी 12 के, एसटी 6 और इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के 10, यानी कुल मिला के मोटे तौर पे देखा जाए तो केवल 88 वैकेंसी है जनरल बच्चे जो तैयारी कर रहे हैं। वैसे कुल मिला के 109 वैकेंसी है मेरे प्यारे बच्चों, जिसमें एक्स सर्विसमैन, डिपार्टमेंटल और जो जो कैटेगरी उसमें। और अगर आप लड़की हैं और अगर आपका भी सपना है दिल्ली पुलिस की वर्दी पहनना सब इंस्पेक्टर की, तो मेरे प्यारे बच्चों आपके लिए तिरपन वैकेंसी है कुल मिला के। और आप नंबर ऑफ वैकेंसी पे मत जाइए, देखिए वैकेंसी कम है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन अगर आप मेहनत करेंगे तो आपको तो सिर्फ एक ही वैकेंसी चाहिए, आपको इतनी की जरूरत नहीं है। तो आपका टारगेट तो अर्जुन की तरह मछली की आंख में तीर मारने वाला होना चाहिए। आपका टारगेट एक ही पोस्ट पे होना चाहिए, बाकी पोस्टों को छोड़ दीजिए। मेरे प्यारे बच्चों, ऐसे ही जो सीएपीएफ है, इसमें जितने भी पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, जैसे बीएसएफ है, सीआईएसएफ है, सीआरपीएफ है, आईटीबीपी है, एसएसबी है, इनमें कुल मिला के हर एक में category wise, department wise, male female की जो वैकेंसी है वो सारा ये लिखा हुआ है और कुल मिला के 1714 वैकेंसी है आपकी सीपीओ में। मेरे प्यारे बच्चों, अब हम बात करते हैं इसमें लगभग किस उम्र का बच्चा इसको अपीयर कर सकता है। तो मोटे तौर पे कहें तो जिसकी उम्र कम से कम 20 साल हो सकती हो और मैक्सिमम 25 साल तक, यानी इस ब्रैकेट का जो लड़का होगा इस उम्र का, वो बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और मात्र ही सात से आठ महीने, बल्कि सात से आठ महीने भी ज्यादा है, क्योंकि आज के समय में एसएससी बहुत तेज तरार तरीके से काम कर रहा है। मात्र सात से आठ महीने में आपकी सरकारी नौकरी का सपना साकार हो सकता है। मेरे प्यारे बच्चों, 20 से 25 साल एज लिमिट है, यानी मिनिमम 20 साल, मैक्सिमम 25, लेकिन इसमें भी रिलैक्सेशन है। अगर आप एससी एसटी कैटेगरी से आते हैं पांच साल, ओबीसी से आते हैं तीन साल, एक्स सर्विसमैन है और बाकी चीजों के लिए कैटेगरी वाइज अलग अलग एज लिमिट है। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो 35 ईयर तक आपको रखा है।
अब मेरे प्यारे बच्चों, हम बात करते हैं मेन लड़ाई पे जो है स्कीम ऑफ़ एग्जामिनेशन कि भाई एग्ज़ाम होना कैसे जा रहा है और एग्ज़ाम में क्या क्या चीज़ें पूछी जा रही है। तो मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले जो पूछा जाएगा वो पेपर वन होगा और पेपर वन दो क्वेश्चन का होगा। कितने क्वेश्चन का होगा? 200 क्वेश्चन का होगा। और इसके अंदर मेरे बच्चे रीजनिंग के 50 क्वेश्चन, हर क्वेश्चन का एक नंबर, उसके बाद जीके या जीए जिसे हम कहते हैं उसके 50 क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन एक नंबर का। फिर पूछा जाना मेरे प्यारे बच्चों मैथ, मैथ में 50 क्वेश्चन 50 नंबर के। फिर पूछा जाना इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन, उसमें 50 क्वेश्चन 50 नंबर के। उसके बाद आपका फ़िज़िकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा। फ़िज़िकल स्टैंडर्ड टेस्ट आप जानते हैं, दिल्ली पुलिस हो या अलग अलग डिपार्टमेंट अलग अलग तरीके से फ़िज़िकल टेस्ट कराते हैं। उसके बाद होगा मेरे प्यारे बच्चों आपका पेपर सेकंड, और पेपर सेकंड जो होगा वो इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन का होगा। 200 क्वेश्चन होंगे, 200 नंबर के होंगे, दो घंटे का ही पेपर होगा। मेरे बच्चे, अब हम बात करते हैं सिलेबस की कि क्या क्या चीज़ें पूछी जा रही हैं। रीजनिंग में जो नॉर्मल रीजनिंग है, जो आपके बाकी सभी एग्जामों में पूछी जा रही है, वही रीजनिंग पूछी जाएगी। जनरल अवेयरनेस और जनरल नॉलेज में भी जो पूछा जा रहा है सेम वही पूछी जाएगी। मैथ की बात करें तो मेरे प्यारे बच्चों, जो हर एक एग्ज़ाम का सिलेबस होता है वही सिलेबस यहाँ मैथ का भी रहेगा। तो आपको मैथ के एग्ज़ाम को लेकर भी कोई दिक्कत नहीं, जो आप तैयारी कर रहे हैं या किसी भी एग्ज़ाम की आप तैयारी करना चाह रहे हैं, तो जो वहाँ मैथ पूछा जाने वाला है वही मैथ यहाँ पे पूछा जा रहा है। मेरे बच्चे, पूरा एक एक चीज के बारे में यहाँ पे डिटेल लिखा हुआ है कि क्या क्या पूछा जाने वाला है। इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के बारे में पूछा हुआ है, ये पेपर सेकंड की बात है। मेरे प्यारे बच्चों, जो फ़िज़िकल स्टैंडर्ड टेस्ट है उसकी अगर हम बात करें तो जो मेल कैंडिडेट है उनकी हाइट 170 सेंटीमीटर होनी चाहिए और जो फीमेल कैंडिडेट है उनकी हाइट भी इन्होंने लिखी हुई है। और फीमेल कैंडिडेट की मेरे प्यारे बच्चों जो हाइट होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए, 157, और उसके बाद जो कैटेगरीज हैं वो। अब मेरे बच्चे हम बात करते हैं कि फ़िज़िकल एंड्योरेंस टेस्ट में क्या क्या होगा। तो 100 मीटर की रेस 16 सेकंड में करनी होगी, एक मील की रेस यानी 1.6 किलोमीटर की रेस साढ़े छह मिनट में करनी होगी, लॉन्ग जंप की कैटेगरी है, हाई जंप है, शॉर्ट पुट वगैरह है। फीमेल के लिए ये ये चीजें हैं। और मेरे प्यारे बच्चों, इन्हीं सब चीजों की तैयारी कराने के लिए जो कंटेंट वाला पार्ट है, हम अपना एक नया बैच लॉन्च कर रहे हैं जिसमें मैथ मैं खुद पढ़ा रहा हूं, पूरा मैथ कंप्लीट कराएँगे और पूरी कोशिश होगी कि आपका जब अक्टूबर में एग्जाम होगा उससे पहले तक आपके बैचेस को पूरी तरीके से कंप्लीट कर दिया जाए। मेरे प्यारे बच्चों, रीजनिंग अरुण सर पढ़ा रहे हैं, इंग्लिश इंद्रजीत सर पढ़ा रहे हैं। आप जानते हैं इंद्रजीत सर को, बहुत ही फेमस टीचर है। और अगर मैं बात करूँ तो जितनी भी टॉपर्स रैंक के जो बच्चे आते हैं, चाहे वो सीजीएल की बात करूँ, सीपीओ की बात करूँ या किसी में भी, तो बहुत सारे बच्चे, या मैं कहूँ कि 60% जितने स्टूडेंट होते हैं, अगर मैं टॉप 1000 की बात कर लूँ तो 60% स्टूडेंट जो पढ़े होते हैं वो इंद्रजीत सर से पढ़े होते हैं, बहुत बेहतरीन पढ़ाते हैं। उसके अलावा मेरे बच्चे ज्योग्राफी अमन अर्जुन सर पढ़ा रहे हैं, पॉलिटी एस एल सिंह पढ़ा रहे हैं, हिस्ट्री रितेश सर पढ़ा रहे हैं, इकोनॉमी अंकेश सर पढ़ा रहे हैं और साइंस जुबेर ईसानी सर पढ़ाने लग रहे हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, ये पूरी की पूरी टीम आपके साथ जुड़ेगी और पूरा सीपीओ 2023 के अकॉर्डिंग आपके बैच को प्लान किया गया है। अब इस बैच में हम आपको क्या क्या करने वाले हैं, इस बैच की फीस जो भी हो, लेकिन अगर आज आप सात बजे 24 जुलाई को सात बजे अगर इस बैच में रजिस्ट्रेशन करते हैं तो इसकी फीस मात्र उनतीस सौ निन्यानवे रुपए होगी, जिसमें आपको पूरा कंप्लीट मैथ भी पढ़ाया जाएगा, रीजनिंग भी पढ़ाई जाएगी, इंग्लिश भी पढ़ाई जाएगी और पूरी कंप्लीट जीएस भी पढ़ाई जाएगी मेरे बच्चे।
तो आप आज ही कैरियर ऐप डाउनलोड कर लीजिए और उस ऐप से इस बैच में रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ हर एक टीचर जो आपको पढ़ा रहा होगा वो ऐप पे आपके लिए क्या क्या चीजें प्रोवाइड कर रहा होगा। सबसे पहले डेली लाइव क्लास होगी, कोई रिकॉर्डिंग नहीं, सारी की सारी आपको लाइव क्लास मिलेगी। एक एक छोटे से छोटा कॉन्सेप्ट आपको एक्सप्लेन कराया जाएगा। जो लाइव क्लास होगी उसके पीडीएफ के नोट्स मिलेंगे, जो पढ़ा रहा होगा। प्रैक्टिस सीट होगी वो आपको चैप्टर वाइज मिलेगी, हैंड रिटन क्लास नोट्स मिलेंगे, क्लास की पीएनजी मिलेगी जो बोर्ड पे काम हो रहा होगा। सारे का सारा जो कंटेंट होगा मेरे बच्चों एग्जाम ओरिएंटेड रहेगा। सबसे बड़ी चीज और सबसे महत्वपूर्ण चीज कि आपकी प्रैक्टिस भी यहां कराई जाएगी। और मेरे प्यारे बच्चों 50, क्योंकि लगभग आपके पास प्रैक्टिस करने का बेहतरीन समय अभी है, तो 50 प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस सेट्स आपको कराए जाएंगे पूरे के पूरे कंप्लीट, जिसमें मैथ, इंग्लिश, रीजनिंग, जीएस सब कुछ होगा। तो 50 प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस सेट कराए जाएंगे। और ये सिर्फ आपको क्लास में नहीं, ये बाकायदा ऑनलाइन आपका टेस्ट लिया जाएगा इसका। तो आप ये समझिए मेरे प्यारे बच्चों कि इस बैच के थ्रू आपको 50 ऑनलाइन टेस्ट भी मिल रहे हैं, जिनका यहां पे एनालिसिस टीचर हर सब्जेक्ट का खुद आपको कराने वाला है। और हम जानते हैं कि आज के समय में ऑनलाइन में जो सबसे बड़ा हर्डल है वो डाउट का है, तो आपके लिए प्राइवेट डाउट ग्रुप भी रहेगा, प्राइवेट टीचर भी असाइन किए जाएंगे, खासकर मैथ जैसे सब्जेक्ट में कि छोटी से छोटी चीजें हो तो उसके भी आपके डाउट सोल्व किए जाएं। और आपके साथ जो भी एग्जाम की स्ट्रेटजी होगी, जब जब जो जो रिक्वायरमेंट होगा, लाइव आपके साथ आके चीजें डिस्कस की जाएंगी। तो मेरे प्यारे बच्चों, इस बैच में आप अपने आप को रजिस्टर्ड कर सकते हैं। और ये बैच 31 जुलाई से शुरू हो रहा है। इस बैच की वैलिडिटी एक साल की है, लेकिन जब आपका सीपीओ का एग्जाम होने वाला है उस समय तक इस बैच का बहुत मजेदार तरीके से कंप्लीशन हो चुका होगा और सब आप हर बच्चा अपने सपने को साकार कर पाएगा। Thank you.